गूट मोर्णी याव स्टुडेंट वेलकम बैक तो मोडिफाई कोजिंग क्लासेस इस्टुडेंट आज मैं आपको पढ़ाऊंगा मैंतमेटिक्स चैप्टर फर्स्ट जिसमें आप पढ़ेंगे बेसिक डिपनिशन आप नंबर सिस्टम मतलब इसमें आपको फर्स चैप्टर तो पहले हमें क्या पढ़ना बेसिक डिपनिशन मतलब जो डिपनिशन बेसिक है वह हमें जो सारे चैप्टर में यूज होने वाली है वह सारी डिपनिशन को हम यहां पर क्लियर करते हुए चलेंगे तो हमें यहां पर फर्स चैप्टर में नंबर सिस्टम की डिपनिशन जा रहे बेजिक द सब्सक्राइब जो चलते हैं सबस्राइब मेरे नंबर में तो कि इन्द नंबरा कि यह जी रू detention इन्पाइनाय मतलब ऑन स्चूरμ में इनियो नंबर से श्टाइब आइन के अपैट नेचिरल नंबर सब्सक्राइब करोने नेचिरल नंबर की नाम से हम लोग जानते हैं कि बेसिक डिश्म में पहले डिपनिशन साफ की है की नेचिरल स्वाइब बताया है मैंने आपको बता है कि यहां से होते हैं वह आपकी कहां सी अब्र मतलब इंपाइंक नाइट तक कहा तक जाते हैं वह हमारी क्या कहलाता है जेज्ट उते हैं इससले मैंने यह पिछीं से पता हैं आपको सिंपल में कि आल-कांट्टिंग नंबर सीवनीजु आलगक्यांम वह ह lifuto धिक्या ओढ़ी नंबर से दिन नाम से जानते हैं अब जैखिंगे यह वन टू थी सारे जो नंबर से दिख रहे हैं यह आपके सब क्या हैं नेचूरल से नंबर है और इनको हम नंबर होंगे उनको अगर हमें रिप्रेजेंट करना होगा यदि हम उनको सिंबल के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं नंबर आप जैसे नंबर आप लिखते हैं ना तो सिंबोलिक रिप्रेजेंटेशन में हमने रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं किसको रिप्रेज नंबराइन दिने सबस्टेंटाल नबर्स टांटी नंबरर मुझे सब्सक्राइब कि एक तो क्यomed करेंक और लुपर एक होता है कि हो हो फुर नंबट सब्सक्राइब provider यो के सांध संब्लित कर दिया जाए इसके साथ इंप्रूट कर दिया ज fallen लिदी नेच्र shading नमबर समें जी रूकार इंप्रूट की तर दिया जाए जीरो के शेवी कि ißtね क्या कहलाती है hop all number देघ्च्प्रक्रक्रस अगोल नम्बर आपके क्या हो जाएगा जीरो क्या होगा अगर आपसे पूछा जाएगा कि smallest all number क्या होगा तो हमारा smallest अगोल लंबर क्या हो जाएगा 0 तो यह हैं पे मैंने आपको two satisfaction प्राए पहला हमारे क्या होते हैं मैंने आपको बताया कि all counting numbers 123 to dash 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 in finite are required natural number और मैंने whole numbers के लिए आपको बताया है that whole numbers की definition क्या होगी natural number together with Zero यह कह सकते है Zero include natural number that make a whole तो क्या होगा वह नमबर बन जाएंगे अगर आप से पूछेगा मौल नमबर क्या होगा फिर इसके बाद हमारा आता है यह तो नेचुरल नमबर की बाद तोड़ी समझते हैं हमें आप समझता समझना है जैसे कि हमने यहाँ पर लिखा कि इवन और ओड जैसे लिखा वान टू थ्री फोर फाइब अब हमें इवन नमबर इसमें समझना है और नमबर समझना है जैसे जीन नमबर पे हम सर्कल लगाएंगी, जैसे 1 थ्री फाइब से उपढ हुझ biblical और ओड नमबर हो जाएंगी? जिस पर cross का निसान लगा। जैसे two पे मैंने cross का निसान लगा है, four पे मैंने cross का लगाया, six पे मैंने cross का लगाया, एसे eight लिख जिस पर cross का sign लगाया, वो हमारी होके even number, क्या होके even number तो हम generally odd और even इस तरह समझ सकते हैं, कि 1, 2, 1, 3, 5, 7, यह सब हमारी क्या है, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, यह सब odd number है, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, यह सारी हमारी क्या है, even number है, तो यह हम यहाँ पर पढ़े समझे, even और odd के बारे में, मतलब odd number क्या होता है, even number क्या होता है, after that हम चलते हैं, इस पर integers की होता है, इंटीजर्स क्या होता है, इसमें पूछेगा, इंटीजर्स, इंटीजर्स हैं क्या, जिसमें कहता है, natural numbers are a subset of integer, कहता है, natural, मतलब जो natural होते, प्राक्टिक संख्याएं, जो होती है, उनके ही subset हमारा क्या कहलाता है, integers कहलाता है, क्या कहलाता है, इंटीजर्स कहलाता है, नेचु क्या लिख्या वान तू मैंने भी समझाया आपको थरी और विदाउट जीरो वो ने चुन पॉस्ट्व इनको हम क्या गएंगे वान टू थरी पॉर है शीक्स आपनेट नाइन तेन यह चुछ हमारे जाते रहेंगे इनको हम क्या बोलेंगे पॉस्ट्व इंटीजर्स क्याॉस जब ने हाने संब्सक्राइब क्या जीरो यह चाहिए जो ग伸िक्या आखाई यह संब्सक्राइब करिंगे jaky जैसे क्या Polo मैंने आपको दिस्षाए है Integer's और 1 डिटे निटेंट च conception lip रख इस बात को दिए हैं कि फिर INTIGERS के टाइप में चलते बिवाकाइन कहुंसे सब्सित क्यूं यह हमारे काउंट से होल नमब्र 3-जो रहेगा और अधिव की आ पता है इंटीजर सो निगेट विसटा होता है ओर Guinea कि अभी होता है तो हम यह पढ़ेंगे पोजिटिव इंटीचरि निटीचन है। के बारे में यहीं होते हैं इसमें घृतर वोता हैं मतलब जिटने-बी-नम्बर गे वो क्या होंगे zero से ज़्यादा हुए है फिर इसके बाद आता है अब मैने बता तो से सब 99 सैंड़ से ह häufig गये वह less than 0 होगे麼 क्या होंगे लेस्ट डिशिए माइनस वान मैनस टू मान इनस धरी यह किया होंगे सब जीरो से कम है तो यह निगेटिव टिटी जैर्स के बाद जिकन की बादके क्वाच की बाता है as a definition of whole number, whole number के definition के according, 0 ना तो हमारा negative integers है, ना तो positive integers है, 0 is defined as neither negative nor positive, ना तो negative integers है, ना तो positive integers है, 0 हमारा क्या है, whole number है, after that हमारा आता है, rational number, जो की importance है, 7th में भी, 8th में भी important है, तो हमारा क्या हैगा, whole number, क्या हैगा, अब आएगा हमारा whole numbers, तो देख, whole numbers मैंने पढ़ाया, अब आएगा हमारा rational number, rational numbers में यह कहता है, fraction with an integers, numerator and positive integers in the denominator, it is represented in the form P upon Q, कहता है, यह दिख, आप रैक्सन, यह दिख, रैक्सन के साथ में है, integers, numerator, numerator, numerator मतलब होता है, uns, जिसको आप कहते है, numerator and denominator के form में लिखे जाते है, तो कहता है, मैंने आपको rational number से simple definition बताता हूँ, कि a numbers denote, a numbers denote P upon Q, a number denotes P upon Q, it's called a rational number, where Q is not equal to 0, कहता है, एक ऐसा number जो P upon Q की रूप में represent किया जाता है, जहां पर Q की value 0 के equal नहीं होगी, जो यहां पर Q की value 0 के equal नहीं होगी, वो हमारा कहलाएगा rational number, क्या कहलाएगा, rational number, तो यह हमारी थी rational number के definition, rational number के definition यह कहती है, अब fraction with an integer numerator, और यहां तो वह पॉस्ट्यूट्onia 되고 वह जो जगी एक्वल नहीं होगी इस नोटट की चीलाएगा आपका वहमारा क्या कहलाएगा वो हमारा कहलाएगा रैशनल नंबर रैशनल नंबर की डिपनिशन स्टुडेंट होती है नंबर दिनोट पी अपां क्यों वेर क्यों इच नॉट इक्वल टुची रो इट्सकाइड रैशनल नंबर कहता है डेसी नंबर मल नंबर विच है बर रिपीटिंग पैटन वी आलसो धसे जैसे हमारा रिपीडिंग होता है देसीमल नंबर जहाए Tonga के रचनल नंबर में आएहां संहीं क्याफिर इसके बाद हमारा आपया इराशनल नंबर आप gratuit ind keen यह कहता है a number that can not be written as fraction एक ऐसा number जिसे हम P upon Q की रुप में represent नहीं कर सकते हैं वो हमारा है irrational number या अपनी में से कहलाता है it is never ending number थेक है and does not repeat itself मतलब यह कहता है यह कभी अंत नहीं होने वाला number है और यह अपने आप यह numbers अपने आपको repeat नहीं करते हैं जिसे पाई की वैलू 3.14159 और दिस दैंडिस वाइस दो फॉस्ट रिश्पोरडवाई पैथा गोरियस पैथा गोरस इन ग्रीक जो की ग्रीक के रहने वाले थे तो यह था हमारा क्या था श्कारव रैशनल नंबर इसके बाद हम आप आप्लिशनल नंबर की बात करते हैं तो अब बात करेंगे प्राइम नंबर की डिफिशन नंंबर नम्बर युट्स कार्ड प्राइम नंबर एक ऐसा नंबर जिसके कि दो होते हैं पहला वन दूसरा इंसल्प नंबर होता है वो दोनों प्राइम नंबर कहलाते हैं तो प्राइम नंबरस अब देखेंगे टू के है तो जो है वह बन 2017 कि दिवाइड होगा और तू से डिवाइड और अदर नंबर से डिवाइड नहीं होगा फिर इसके बाद कहता है तुरी थी के भी 21 है और तुर यह हमारा क्या हूँ अप्राइम नंबर हुआ फिर इसके बाद अगर हम 3 लेते हैं 3 के भी 2 multiples 1 and 3 फिर 4 लेते हैं 1 4 के 3 multiples होते हैं 1 2 and 4 1 2 4 1s divide होगा 2s divide होगा 4s divide होगा 3 multiples हो गए तो 3 multiples होगा ये हमारा क्या कहलाएगा composite number इसलिए हमारा ऐसे numbers जिस्टी कितने multiples होते है 2 multiples 1 and itself number it's called prime number a number having 2 mulls 1 and itself number it's called और रेडाव कक्राइम मतलब और टुछा इवेजरे समॉलेस्ट प्राइम दिंब्र मतलब अपर देट सब्घच एगाए एक ऐसा नूबर जिसके तु और से ज्यादा multiple होते हैं, वो क्या कहलाता है हमारा, वो हमारा कहलाता है, क्या composite numbers कहलाता है, a number having two are more multiples, वो हमारा क्या कहलाता है, composite numbers, जैसे मैंने आपको example 4 का बताया था, 4 की 3 multiples है, 1, 3, 1, 2, and 4, ऐसे 6 का देख लेंगे, 1, 3, and 6, क्योंकि 6, 1, 3, and 6 से divide होता है, ऐसे देख लेंगे, आप 8 का, 1, 2, 4, 8, मतलब 2 से ज्यादा multiple हैं, इसलिए क्या होगा, हमारा composite number होगा, the smallest composite number ही जब 4, मतलब सबसे छोटा composite number हमारा क्या होता है, student 4 होता है, इसके after that हम इस पे चलते हैं, यह तो आपका हुआ composite number, फिर after that आप जाएंगे, तो composite numbers पढ़ने के बाद, यह तो आप composite number, फिर इसके बाद हमने हाँ पे real number की definition लिखी है, real number क्या होता है, asset of rational and irrational number, our card real number, मतलब rational number और irrational number के हम क्या group को क्या बोले दे हैं, real number या वास्टविक संख्या बोलते हैं, इसे हम क्या R से represent करते हैं, तो rational number में ने आपको पढ़ाया, irrational number पढ़ाया, prime number पढ़ाया, even पढ़ाया, odd पढ़ाया, natural number पढ़ाया, whole number पढ़ाया, तो यह हमारी इसी basic definition of number system, number system की इसमें आपने basic definitions पढ़ी, next classes में हम chapters के बारे में discuss करेंगे, chapter 1 के बारे में discuss करेंगे, और chapter 1 के 1.1 के बारे में discuss करेंगे, तो आप वीडियो को लाश्ट तक देखिएगा, चैनल को लाइक करिएगा, स तो आज की classes student यही तक है, वीडियो को लाश्ट तक अवस्त देखिएगा,